आज हम सीखेंगे सारे मैसेजेस एक साथ डिलीट कैसे करते हैं एक क्लिक में। जैसा कि आपको पता ही होगा, message ऐप के अंदर जितने भी sms होते हैं, इसके अंदर कई सारे फालतू के sms होते हैं जो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, जिन्हें अगर हम सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर हमें डिलीट ऑल का ऑप्शन नहीं मिलता है। आप देखेंगे यहाँ पर सिलेक्ट ऑल का ऑप्शन नहीं मिलता है। यहाँ पर इस तरह से हमें एक एक करके सिलेक्ट करना होता है, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसकी मदद से आप यहाँ पर ऑल सिलेक्ट करके सारे sms को डिलीट कर पाएंगे। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको ना एक छोटी सी ऐप डाउनलोड करना होगा। ऐप का नाम क्या है और कहां से आपको डाउनलोड करना है मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। ऐप को डाउनलोड करने के बाद आपको मैसेजेस को डिलीट कर देना है। उसके बाद आप ऐप डिलीट भी कर देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ऐप को जब आप ओपन करेंगे तो इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा sms मैसेंजर, आपको इसे यहां पर सेट करना है और नीचे सेट एस डिफॉल्ट इस पर आपको सेट कर देना है। इतनी सेटिंग आपको करना है। इसके बाद दोस्तों यहां पर आपने जो ऐप डाउनलोड किया है उसका यहां पर ऐप ओपन हो जाएगा। ऐप ओपन होने के बाद दोस्तों आप देखेंगे आपके सारे sms यहां पर दिखाई देंगे। आप देखेंगे यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं, यहां पर इस ऐप को भी हम लेकर आ जाते हैं होम स्क्रीन पर। तो आप देखेंगे इस ऐप में जो मैसेजेस है वो सारे मैसेजेस दोस्तों यहां पर आ गए हैं। ठीक है, अब इसे डिलीट करने के लिए आपको इस तरह से सिलेक्ट करना है। तो यहां पर आप देखेंगे 72 sms है। अब यहां पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहां पर आपको सिलेक्ट ऑल का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहां पर सिलेक्ट ऑल कर देना है। अब इसके अंदर दोस्तों अगर आपका कोई ज़रूरी message है, कोई इंपॉर्टेंट message है, तो आप उसे यहां पर अनसिलेक्ट कर सकते हैं ताकि वो डिलीट ना हो। जैसे कि यहां पर मैं आपको एक अनसिलेक्ट करके दिखा देता हूं, यानी कि जो भी आपके ज़रूरी message है आपको इस तरह से इन्हें अनसिलेक्ट कर देना है। अगर आपका कोई भी ज़रूरी message नहीं है तो आपको सभी message को सिलेक्ट कर देना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने सिलेक्ट ऑल कर दिया है। अब इसके बाद दोस्तों आप ऊपर में देखेंगे तो आपको एक डिलीट बटन मिलेगा, आपको डिलीट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको यस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद सारे दोस्तों sms जो है वो डिलीट हो जाएंगे। आप देखेंगे सारे डिलीट हो गए। ठीक है, अब इसके बाद आपको क्या करना है, इस ऐप को आपको डिलीट कर देना है। यहां से आपको इसे uninstall app, uninstall app delete कर दिया हमने। ठीक है, अब आपको क्या करना है, जो हमारा पुराना वाला message ऐप है इसे ओपन करना है। यहाँ पर सेट डिफॉल्ट sms ऐप, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे मैसेजेस, आपको इसे सिलेक्ट करना है, नीचे सेट एस डिफॉल्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद ये ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर अभी ये अपडेट हो रहा है, इसे अपडेट होने देना है, ये सारे अभी डिलीट हो जाएंगे। ठीक है, अब ये डिलीट नहीं हुए तो आपको क्या करना है, रिसेंट ऐप से आपको सभी ऐप को बंद कर देना है। जो message ऐप है आपको इसे बंद करना है। इसके बाद दोबारा से आपको इसे ओपन करना है। दोबारा से आप ओपन करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर सारे sms डिलीट हो गए। जो मैंने एक अनसिलेक्ट किया हुआ था वो यहाँ पर एक बता रहा है, इसे यहाँ से मैं इसे डिलीट कर देता हूं। तो इस तरह से दोस्तों आप यहां पर सारे मैसेजेस एक क्लिक में डिलीट कर सकते हैं। अब बात करते हैं ऐप की, तो ऐप का नाम है सिंपल sms मैसेंजर। इसका डाउनलोड लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।